Hey friends, welcome to Asian Drama Station. आज मैं एक फेमस आइडल एंड उसकी क्यूट सी फ़ैन गर्ल की शॉर्ट स्टोरी एक्सप्लेन करूंगी। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पूरी देखना, पसंद आए तो लाइक कमेंट एंड शेयर भी कर देना। बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। लिनसे एक स्ट्रगलिंग जूनियर आर्टिस्ट शूट पर जाने के लिए कैब करती है। अपने आप से कहती है, मैं आज अपना बेस्ट दूंगी, सब मेरी तारीफ करेंगे। वो बकबक किए जा रही थी तभी एक अननोन बंदा कैब में एंटर होता है। अपने पास बैठे लिनसे को देखता तक नहीं, ड्राइवर को जल्दी चलने बोलता है। लिनसे कहती है, ओए मैं बैठी हूँ, दिख नहीं रही हो क्या? और तुम हो कौन? कैब मैंने बुक किया है, तुमने नहीं, चलो उतरो। वो जल्दी से फेस कवर कर लेता है। देन कहता है, सॉरी मिस, मैंने आपको देखा नहीं, मुझे लगा कैब खाली है। लिनसे कहती है, अंधे हो, इतनी बड़ी इंसान तुम्हें दिख नहीं रही। वो फिर से सॉरी बोलता है एंड कैब शेयरिंग की बात करता है। हमारी क्यूट लिनसे मान जाती है। बाहर कुछ फैन गर्ल्स अपने आइडल को देखने के लिए भाग रहे थे। अननोन बंदा उनसे चुपने लगता है। लिनसे कहती है, वाओ कितने सारे फैंस है, ज़रूर कोई बड़ा स्टार आया होगा, मैं कब स्टार बनूंगी। अननोन बंदा उसकी बातें सुनकर स्माइल करता है। कुछ आगे जाने के बाद ड्राइवर दोनों को उतार देता है। लिनसे को दोनों का फेयर भरना पड़ता है। गुस्सा होती है, कहती है, कपड़े तो देखो अमीर घर के लग रहे हो, फिर भी एक राइड अफोर्ड नहीं कर पाते। वो कहता है, सॉरी जल्दी जल्दी मैं वॉलेट और मोबाइल लाना भूल गया था, by the way thank you. Lindsay क्या ही करती, कहती है ठीक है ठीक है कोई बात नहीं, मेरा तो दिन ही ख़राब चल रहा है। जाने लगती है। हानमो के पेट से आवाज़ आती है तो रुक जाती है। पास ही में एक अंकल स्टीम बन सेल कर रहे थे। दोनों उस ओर देखने लगते हैं। लिनसे हेल्प करना तो नहीं चाहती थी, बट फिर उसे दया आ जाती है। बेचारा कब से भूखा है, बेचारे के पास पैसे भी नहीं है, छोड़ो मैं ही हेल्प कर देती हूँ। दो स्टीम बंस ऑर्डर करती है। वो स्माइल करता है। दोनों एक प्लेस पर बैठकर स्टीम बंस खाने लगते हैं। अननोन पर्सन को स्टीम बन बहुत ही डिलीशियस लगता है, बड़े मज़े से खा रहा होता है। लिनसे कहती है, हाँ भला स्टीम बंस भी किसी को डिलीशियस लग सकता है, तुम्हारी कंडीशन तो मुझे बहुत ख़राब लग रही है। अननोन बंदा कहता है, मैं और कर भी क्या सकता हूँ, मेरी एजेंसी बहुत स्ट्रिक्ट है, मुझे बाहर का कुछ खाना ही नहीं देते, हमेशा डाइट फॉलो करवाते हैं। ये कहने के बाद बंदा रियलाइज़ करता है कि उसने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, मुंह छुपाने लगता है। हमारी लिनसे सोचती है, एजेंसी, एक मिनट, मैं कब से यही सोच रही थी कि तुम जाने पहचाने से लग रहे हो। उसका मुंह अपने तरफ करती है, अरे तुम तो फेमस स्टार हानमो हो। लिनसे कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड हो जाती है, उसके लिए फैन गर्ल वाला मोमेंट था। हानमो उसे धीरे बात करने बोलता है, किसी ने सुन लिया तो उसे फिर से भागना पड़ेगा। लिनसे फिर भी अपनी एक्साइटमेंट छुपा नहीं पाती, साथ में पिक लेने बोलती है। उसके कुछ बोलने से पहले ही वो पिक क्लिक करने लगती है। वो भी क्यूटली पोज करता है, बट देन उसे याद आता है कि उसने आज हेयर वॉश नहीं किया है। कहता है, नहीं नहीं मैं अच्छा नहीं दिख रहा, मुंह छुपाने लगता है। लिनसे कहती है, क्या बात कर रहे हो, मुझे तो तुम हर एक एंगल से हैंडसम दिखते हो, चलो अब स्माइल करो। वो फिर से पिक लेने लगती है, बट देन उसे अचानक से याद आता है कि उसे तो शूट के लिए जाना था, लेट हो गया था, सो वो हानमो को बाय बोलकर जाने लगती है। वो शूट स्पॉट पर पहुंच जाती है, अच्छे से रेडी होकर आती है। डायरेक्टर से कहती है कि मैं रेडी हूँ। डायरेक्टर उसे देखता है, देन कहता है, कौन से पागल ने इस लड़की को सेलेक्ट किया? फेस देखा है इसका कितना ऑयली है, इसे अभी के अभी यहाँ से निकालो और नेक्स्ट को भेजो। लिनसे अपसेट हो जाती है और तभी हानमो आता है, कहता है, आपको नहीं लगता कि आप गलत कर रहे हैं? किसी के ऑयली स्किन के लिए उसे रिजेक्ट करना ठीक है क्या? डायरेक्टर अपने सेट पर इतने बड़े स्टार को देखकर बहुत खुश हो जाता है, पूछता है, आप यहाँ, क्या आप इसे जानते हो? वो कहता है, हाँ ये मेरी फ्रेंड है। डायरेक्टर का तो बिहेवियर ही चेंज हो जाता है। ओ सॉरी सॉरी, मैं जल्दी जल्दी में कुछ ज़्यादा ही बोल गया, मुझे माफ़ कर दो। लिनसे इट्स ओके बोलती है। डायरेक्टर कहता है, मैं जाकर सब कुछ रेडी करता हूँ, शूट स्टार्ट होगा तो मैं तुम्हें बुला लूँगा। डायरेक्टर शूट रेडी करने चला जाता है। लिनसे हानमो को थैंक यू बोलती है। हानमो उसे डायरेक्टर के फालतू बातों पर ध्यान देने मना करता है, बस अपने एक्टिंग पर फोकस करने बोलता है। उसे अभी भी अपसेट देख मोटिवेट करने लगता है। मुझ जैसे स्मॉल टाउन का लड़का अगर स्टार बन सकता है तो तुम भी बन सकती हो, ऐसे ही हार्डवर्क करती रहो, मुझे पूरा यकीन है कि तुम भी एक दिन बहुत बड़ी स्टार बनोगी। लिनसे मोटिवेटेड फील करती है। देन डायरेक्टर उसे शूट के लिए बुलाता है, वो जाने लगती है। हानमो उसे गुड लक विश करता है। देन एक घंटे बाद उसका शूट कंप्लीट हो जाता है। वो हानमो को ढूंढने लगती है। हानमो की मैनेजर आती है, कहती है सर को इम्पोर्टेंट काम से जाना पड़ा। हानमो ने उसके लिए गिफ्ट सेंड किया था जो कि मैनेजर उसे देती है, बट देन मैनेजर उसे जेलस होने लगती है, कहती है हानमो को यूज करके पॉपुलर होने की सोचना भी मत। हमारी लिनसे का तो ऐसा कुछ इरादा था ही नहीं। अपने आप से कहती है मैं हार्ड वर्क करूंगी, देन पूरी डिग्निटी के साथ हानमो के साथ खड़ी रहूंगी। देन अपने इस गोल को अचीव करने के लिए दिन रात हार्ड वर्क करने लगती है, डायलॉग्स प्रैक्टिस करने लगती है, अपने फेस एंड बॉडी सबकी केयर करने लगती है, सोशल मीडिया पर भी एक्टिव रहने लगती है। पहले तो सिर्फ एक हानमो ही था जो कि उसके हर एक पोस्ट को देखता एंड लाइक करता था, बट देन धीरे धीरे उसकी फैन फॉलोइंग बढ़ने लगती है, सभी को वो अच्छी लगने लगती है, सभी उसकी भर भर के तारीफ करने लगते हैं, कमेंट्स पढ़कर वो बहुत खुश होती है। एंड देन फाइनली वो दिन आ जाता है जब हमारी लिनसे को एक बहुत बड़े फिल्म में लीड रोल ऑफर होता है। वो बहुत खुश हो जाती है। कुछ दिनों में शूट भी स्टार्ट हो जाता है। वो अपना बेस्ट देती है एंड हर बार की तरह इस बार भी उसका फैन बॉय हानमो उसके लिए बहुत खुश होता है। कहाँ भी हो, कैसे भी हो, किसी भी हाल में हो, उसका एक भी पोस्ट मिस नहीं करता। देखते देखते दो साल बीत जाते हैं। हमारे लिनसे की मेहनत रंग लाता है, उसे बेस्ट फीमेल लीड का अवार्ड मिलता है एंड हानमो को बेस्ट मेल लीड। दोनों साथ में स्टेज पर आते हैं। हानमो अपने आप से कहता है फाइनली अब मुझे मेरी क्वीन के लिए और वेट नहीं करना पड़ेगा। लिनसे अपने आप से कहती है मैंने अपने आप से प्रॉमिस किया था कि मैं मेहनत करूंगी, तुम्हारे साइड में पूरी डिग्निटी के साथ खड़ी रहूंगी। आज फाइनली वो दिन आ गया। एंड इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये शॉर्ट मूवी यहीं पर एंड हो जाता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।